नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher's Solution के यूट्यूब चैनल पे। अगर आप BEd 1st Year में हैं और आप बीएड CCS यूनिवर्सिटी से कर रहे हैं या फिर आप बीएड MSU UNIVERSITY से कर रहे हैं, यानी कि शाकुंभरी देवी यूनिवर्सिटी या फिर चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी, दोनों बच्चों के लिए ये वाली ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि ये दोनों बच्चे BEd 1st Year के हैं। देखिए, जो भी मैंने आपको यूनिट वाइज कंटेंट कराया है, यानी कि यूनिट वाइज जो भी मैंने आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताए हैं, वो आपके एग्ज़ाम में 100% आएंगे, ठीक है, उनकी तो ये गारंटी है, यूनिट वाइज जो मेरा कंटेंट है। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होंगे चैनल पे जो अभी जुड़े होंगे, न्यू जुड़े होंगे, ठीक है, और कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जिन्होंने यूनिट वाइज कंटेंट नहीं देखा होगा। तो अब क्या है कि आपके एग्ज़ाम का बहुत ज़्यादा कम टाइम है, तो अगर आप अब यूनिट वाइज कंटेंट देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि यार ये तो बहुत ज़्यादा कंटेंट है और टाइम बहुत कम है, तो आपका दिमाग ख़राब हो सकता है। और न्यू बच्चे होंगे वो भी यही देखेंगे कि यार यूनिट वाइज तो बहुत ज़्यादा कंटेंट है और अब कैसे कर पाएंगे इतने कम दिनों में। तो उनके अब ऐसे बच्चों के लिए मैंने क्या किया है, अब ये गैस पेपर बना है, ठीक है, आप इसको गैस पेपर कह सकते हैं। गैस पेपर वो है कि अगर उस यूनिट वाइज कंटेंट में से मैं इम्पोर्टेंट कंटेंट निकालूं तो ये गैस पेपर निकल के सामने आता है, जिसकी आज हम चर्चा करेंगे, जिसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूँ। तो ये तो आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। अब ध्यान रखना है वो बच्चे जिन्होंने यूनिट वाइज कंटेंट कर लिया है, ठीक है, वो तो बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। जो जिन्होंने जिन बच्चों ने यूनिट वाइज कंटेंट को देखा है मेरे या फिर कर रहे हैं, वो तो बहुत ज़्यादा अच्छी बात है, क्योंकि ये तो आपका 100% आने वाला है। लेकिन आपको भी ये वाली वीडियो ज़रूर देखनी है, क्योंकि ये आपका गैस पेपर है, ठीक है। गैस पेपर में ऐसा हो सकता है, गैस पेपर में आप, आपका ऐसा होगा कि 70% पेपर आपको मिल सकता है, और हो, हो सकता है ये भी कि 100% ही आपको पेपर मिल सकता है इस गैस पेपर में से, क्योंकि ये जो गैस पेपर है इसमें काफ़ी कम क्वेश्चंस हैं लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिए जैसे कि यहाँ पर लिखा भी है कि अब तक कुछ नहीं किया है तो इनको ज़रूर करके जाना, ठीक है। तो इस गैस पेपर को बिल्कुल ज़रूर करके जाना है। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और आज का जो आपका पेपर रहेगा वो रहेगा आपका कंटेम्प्रेरी इंडिया एंड एजुकेशन का, यानी कि समकालीन भारत एवं शिक्षा का, ठीक है। इस पेपर को बिल्कुल जरूर करना है। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसमें आपके लॉन्ग क्वेश्चन रहेंगे और आपके शॉर्ट क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। एक बात और क्लियर कर दूं, जो ये लॉन्ग और शॉर्ट रहेंगे आपके विद्या के मॉडल में से रहेंगे, विद्या, ये आपके विद्या और सूर्या, ठीक है, दोनों मॉडल में से आपको, दोनों मॉडल में आपके दोनों क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। तो घबराने वाली बात नहीं है, ये नहीं कहना है कि सर हमें तो क्वेश्चन ही नहीं मिल रहे, ठीक है। दोनों मॉडल में ढूंढेगा, दोनों में आपको मिल जाएंगे, ठीक है। पूरी सिंगल वीडियो में, एक सिंगल वीडियो में पूरा पेपर आपको आपका ही कवर कर देंगे। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला लॉन्ग क्वेश्चन जो कि आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है कंटेम्प्रेरी का, मैकाले के विवरण पत्र ने भारत में शिक्षा के इतिहास को एक नई दिशा प्रदान की, आलोचना कीजिए, ठीक है। तो ये आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका लॉन्ग क्वेश्चन रहेगा। Macaulay's mint gave a new gave a new direction to the history of education in India, comment. तो ये क्वेश्चन आपका लॉन्ग क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका रहता है।
नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। गैस पेपर के थ्रू कंटेम्प्रेरी इंडिया का माध्यमिक शिक्षा की प्रमुख समस्याओं का विवेचना कीजिए तथा उनके समाधान हेतु सुझाव दीजिए। ठीक है, discuss the main problems of secondary education and their remedies. तो ये लॉन्ग क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है। नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। प्राथमिक शिक्षा की सार्वभौमिकता से आप क्या समझते हैं, इस दिशा में कितनी सफलता मिल चुकी है, आने वाले पाँच वर्षों में इस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए क्या कदम उठाए जाने चाहिए। तो ये लॉन्ग क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है। What do you understand by the uni universalization of primary education, how much success has been achieved in this direction so far, what step should be taken to achieve this aim within next five years. तो ये क्वेश्चन आपका लॉन्ग क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है। नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन की बात करते हैं, विश्वविद्यालय स्वायत्तता का उल्लेख कीजिए। आधुनिक भारत में विश्वविद्यालय की क्या भूमिका होनी चाहिए, विश्वविद्यालय शिक्षा में क्या परिवर्तन व्यवहारिक रूप से किए जाने चाहिए जिससे वे इस भूमिका को प्राप्त कर सकें। तो ये लॉन्ग क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका रहता है। Discuss a university autonomy, what should be the role of university in modern India, what changes should be brought about in university education to achieve this role. तो ये लॉन्ग क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट आपका रहता है। नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी की प्रमुख विशेषताएं बताइए तथा संशोधित राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ बानवे का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। तो दोनों, ये दोनों बातें काफ़ी ज़्यादा आपकी इंपॉर्टेंट रहती हैं। Explain main characteristic of national education policy 1986, describe in brief the revised policy of education 1992। तो ये लॉन्ग क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है। नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन की बात करते हैं आपके प्राचीन कालीन शिक्षा की प्रमुख विशेषताओं का संक्षेप में वर्णन कीजिए। आपकी सम्मति में यह शिक्षा आज के भारत में किस सीमा तक उपयोगी हो सकती है। तो ये लॉन्ग क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है। Discuss in brief the chief characteristic of educational system of ancient India, how far this the education can prove useful for a modern India in your opinion. तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है। नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन की बात करते हैं, वुड का आदेश पत्र शिक्षा का महाधिकार पत्र कहा जाता है, समीक्षा कीजिए। तो ये भी लॉन्ग क्वेश्चन आपका वुड का है ना, वुड डिस्पैच काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। Wood's dispatch is called the Magna Carta of the India's education discuss. तो ये क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन की बात करते हैं, उच्च शिक्षा के निजीकरण से क्या तात्पर्य है, इसके गुण और दोष की विवेचना कीजिए। What is the meant by the privatisation of higher education, discuss its merit and demerits. तो ये लॉन्ग क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है। नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन की बात करते हैं, उच्चतर माध्यमिक स्तर पर पाठ्यक्रम का विभिन्नीकरण क्यों होना चाहिए, इस संदर्भ में माध्यमिक शिक्षा आयोग ने क्या सुझाव दिए। What is the need for diversification of curriculum at higher secondary level, what are recommendations have been made by the secondary education commission in this regard. तो ये लॉन्ग क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है।
नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन की बात करते हैं, प्राथमिक शिक्षा में अपव्यय एवं अवरोधन का क्या अर्थ है, इसकी समस्याओं का विश्लेषण कीजिए तथा उपचार हेतु सुझाव दीजिए। तो what is the meaning of misspend and restrain in the primary education, analysis its problem and suggest remedies. तो ये लॉन्ग क्वेश्चन भी आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है। गैस पेपर को आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, ठीक है। गैस पेपर के जितने भी क्वेश्चंस हैं इनको तो बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है अगर अभी अभी तक आपने कुछ नहीं किया है, ठीक है। नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन की बात करते हैं, शिक्षा आयोग द्वारा दी गई उच्च शिक्षा एवं शिक्षक शिक्षा संबंधी सिफारिशों का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। ये सिफारिशें शैक्षणिक स्तर को सुधारने में किस प्रकार सहायक सिद्ध होंगी। Explain in brief the recommendation of education commission regarding in higher education and teachers education, how this recommendations are helpful in improving the standard of education. तो ये लॉन्ग क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है। नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, उच्च शिक्षा स्तर की किसी एक समस्या का वर्णन कीजिए तथा अपने सुझाव अथवा इस समस्या का उचित समाधान कीजिए, ठीक है। Describe any one problem of higher secondary education level and give your suggestion for proper solution of this problem. तो ये लॉन्ग क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है। नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, उच्च माध्यमिक शिक्षा से आप क्या समझते हैं, उच्च माध्यमिक शिक्षा के विकास और उसके उद्देश्य की व्याख्या कीजिए, ठीक है। What do you understand by the higher what do you understand by the higher secondary education, explain the development of higher secondary education in its objectives. तो ये लॉन्ग क्वेश्चन भी आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है। तो ये थे आपके सारे लॉन्ग क्वेश्चन, ठीक है, जो कि आपके इंपॉर्टेंट बनते हैं गैस पेपर के थ्रू, ठीक है। अब आपके जो आएंगे सेक्शन बी के, जो कि आपके आएंगे शॉर्ट क्वेश्चन, जो कि बहुत ज़्यादा आपके इंपॉर्टेंट रहेंगे कंटेम्प्रेरी इंडिया एंड एजुकेशन के। दोनों बच्चे के लिए हैं, फिर से बता रहा हूँ, एमएसयू वाले भी और ccsu वाले भी, ठीक है। दोनों बच्चे फर्स्ट ईयर में हैं तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए ये वीडियो रहती है। चलिए पहला शॉर्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा कि बौद्धकालीन शिक्षा की वर्तमान शिक्षा प्रणाली में उपादेयता का उल्लेख कीजिए। तो discuss the relevance of Buddhist education in present education system. तो ये आज शॉर्ट क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारतीय शिक्षा आयोग अठारह सौ बयासी के प्राथमिक शिक्षा के बारे में सुझावों पर टिप्पणी लिखे, ठीक है। Write a note on primary education of India education commission 1882। तो ये शॉर्ट क्वेश्चन भी आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, राष्ट्रीय ज्ञान आयोग की मुख्य सिफारिशों की व्याख्या कीजिए। Explain main recommendations of national knowledge commission. तो ये शॉर्ट क्वेश्चन भी आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मुदालियर आयोग का मूल्यांकन कीजिए, इवैल्यूएट मुदालियर कमीशन। तो ये शॉर्ट क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, जिससे कि आपके पास आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए। गैस पेपर की जितनी भी वीडियो आएंगी डेली एक आएगी, आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी है। चार पाँच दिन में आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा गैस पेपर वाला, ठीक है। यूनिट वाइज अगर आपने कर लिया है तो तो बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। तो चलिए जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका शॉर्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा, कस्तूरबा बालिका योजना पर प्रकाश डालिए, थ्रो लाइट होना कस्तूरबा बालिका योजना। तो ये शॉर्ट क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, त्रिभाषा सूत्र क्या है, what is the tri language formula. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाला शॉर्ट क्वेश्चन, ट्राई लैंग्वेज वाला। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत में जनसंख्या शिक्षा के महत्व की विवेचना कीजिए, discuss a importance of population education in India. ये शॉर्ट क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सर्जेंट रिपोर्ट के मुख्य सुझावों की व्याख्या कीजिए, explain a main recommendations of Sargent report. तो ये शॉर्ट क्वेश्चन भी आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत में माध्यमिक शिक्षा के व्यवसायीकरण की आवश्यकता पर प्रकाश डालिए, throw light on the needs of the vocationalisation of secondary education in India. ये शॉर्ट क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, राष्ट्रीय पाठ्यक्रम प्रारूप 2005 पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, ठीक है। एनसीएफ 2005 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है शॉर्ट क्वेश्चन में, ठीक है। Write a short note on national curriculum framework दो हज़ार है ना 2005। तो ये शॉर्ट क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट आपका रहता है। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सर्व शिक्षा अभियान की विशेषता लिखिए, write the features of Sarva Shiksha Abhiyan. तो ये शॉर्ट क्वेश्चन भी आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट आपका रहता है। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के क्या कार्य हैं, what are the functions of UGC. तो ये शॉर्ट क्वेश्चन भी आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मुस्लिम शिक्षा के उद्देश्यों का संक्षिप्त में वर्णन कीजिए, describe in brief the aims of Muslim education. तो ये शॉर्ट क्वेश्चन भी आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ यही क्वेश्चंस आपको करके जाने हैं, ठीक है। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन जो है, explain the need of women education, यानी कि नारी शिक्षा की आवश्यकता है ना, नारी शिक्षा की आवश्यकता क्यों है, कैसे है, ये आपको बताना है शॉर्ट क्वेश्चन में। शॉर्ट क्वेश्चन में आपको एक से डेढ़ पेज का आपको लिखना है सिर्फ, ठीक है। तो ये शॉर्ट क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन है, write the main recommendation of Sadler commission. Sadler commission के बारे में आपको बताना है, उसकी क्या क्या रिकमेंडेशन थी। तो ये शॉर्ट क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका रहता है। तो ये थे आपके पेपर वन के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है। नेक्स्ट आपका जाएगा वो आपका पेपर टू आएगा, है ना। गैस पेपर हम इसको बोल सकते हैं। अगर कुछ भी नहीं किया है तो गैस पेपर तो बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करेगा, अच्छी लगी हो, ऑल द बेस्ट. आपके एग्जाम बाईस जून से ही होंगे और एमएसयू वालों के तेईस जून से होंगे, ठीक है। तो घबराना नहीं है, गैस पेपर को बिल्कुल करके जाना है। यूनिट वाइज अगर कर लिया है तो, तो बहुत ज़्यादा अच्छी बात है, क्योंकि आपका वहाँ से तो हंड्रेड परसेंट आपका कंटेंट आपको मिलेगा ही, ठीक है। अपने फ्रेंड को शेयर करिएगा अगर उनको भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए तो। अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहेगा। थैंक यू, धन्यवाद।